अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप अमारे प्लेलिस्ट में जाके उसको देख सकते हैं अब हम शुरू करते हैं एक नए मिथड के बारे में कि जिस तरह से कार्बन पॉर्टीन डेटिंग मिथड होती है उसके माद्यम से हम हमारे सराउंडिंग में जो भी हिस्टोरिकल या फिर हजारो साल पुराने अबजेक्ट होते हैं उसका एज के बारे में पता लगा सकते हैं वैसे ही अगर हमें कुछ ट्रीज के एज के बारे में पता लगाना है जो हमारे एरिया में या फिर नेचर में ट्रीज होते हैं तो वो ट्री कितने साल पुराना है और उसकी असली उम्र क्या है कौन से पिरेड में ये ट्रीज क्या था एक्जिस्ट था और आज तक उसका ए in height and the trunk also grows in the grid जैसे भी tree की height बढ़ती है तो उसका जो trunk होता है जिसको हम उसका major supporting part कहते है tree का वो trunk भी क्या होता है उसकी grip बढ़ती है A new ring appears for every year of the growth of the grip जैसे ही trunk की जो grip होती है वो बढ़ते रहती है तो उस tree के अंदर एक नई ring बन जाती है कि जब हम tree को काटते हैं तब इस ring को हम देख पाते हैं अगर हम इन rings को काटते हैं तो हमें उस tree के उम्र का पता चलता है कि जो भी लकडी से बनी चीजें होती है प्राचीन जो भी जो कला होती थी वो wooden art जो बनाई जाती थी है ना तो उस लकडी से बने हर एक चीज की हम क्या कर सकते हैं एक्चुल एज पहचान पाते हैं बाइज को इसको देंड्रो क्रोन लॉजी में इसको यूज किया जाता है इसके नाम से भी पहचाना जाता है और इस ट्री रिंग मेथड के माध्यम से हम किसी भी ट्री के असली उम्र के बारे में जान सकते हैं और ट्री से उड़ से बनी उन्च हर एक चीजों के असली उम्र को पहचान पा सकते हैं So my dear student, यह हो गई 3 ring method, I hope आपको यह समझ में आई होगी, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है, तो लाइक कीजिए, अगर आप नए है तो चानल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने दोस्तों के साथ शेर करना भी ना भूलिए, फॉट वडे दिसमचूरली, थैंक लुक्यू